जय हिंद दोस्तों, UPSC हिंदी के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे मैं अवनीश सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। हम लोग देख रहे हैं अपना RO ARO का जो previous year questions के लेक्चर देख रहे हैं हम लोग, उसमें आज जो छठवां लेक्चर है वो हम स्टार्ट करेंगे, सेकेंड पार्ट 2016 के पे, previous year paper का। आइए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है अर्थव्यवस्था का। उत्पादक कीमत सूचकांक, जो उत्पादक कीमत सूचकांक है वो क्या मापता है, क्या मापता है? तो यहाँ लिखा है उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं की कीमत के औसत परिवर्तन को, उत्पादित वस्तुओं या सेवाओं की कीमत के मामूली परिवर्तन को, उत्पादित वस्तुओं या सेवाओं की कीमत के कुल परिवर्तन को। तो आपको इसमें सिर्फ कीवर्ड याद रखना है, औसत परिवर्तन को मापता है। किसको? औसत परिवर्तन को मापता है, मामूली और कुल परिवर्तन को नहीं मापता है। नेक्स्ट, कृषि उद्योग और व्यापार से प्रश्न है ये कि चावल का सर्वाधिक उत्पादन प्रति हेक्टेयर कौन करता है? चावल का सर्वाधिक उत्पादन जो है वो प्रति हेक्टेयर कौन करता है? वो करता है पंजाब। कौन करता है? पंजाब। प्रति हेक्टेयर पूछे तो पंजाब होगा। और वैसे सबसे ज़्यादा उत्पादन कौन करता है? सबसे ज़्यादा उत्पादन कौन करता है? वेस्ट बंगाल करता है। ठीक, नेक्स्ट आ जाइए, कौन सा जो पौधा है वो सर्वाधिक उत्पादक राज्य उसका कौन कौन है? ठीक है ना, किस फसल का सर्वाधिक उत्पादक राज्य कौन है? जूट का सर्वाधिक उत्पादन होता है वेस्ट बंगाल में, ठीक ना, जूट का सर्वाधिक उत्पादन वेस्ट बंगाल में। पाइनएप्पल का भी सर्वाधिक उत्पादन कौन करता है? वेस्ट बंगाल। चाय का असम। गन्ना का कौन करता है? उत्तर प्रदेश। कभी कभी पूछता है सबसे अधिक चीनी मिलें कहाँ पे हैं, तो वो महाराष्ट्र लगाइएगा आप, ठीक ना, वो भी है कहीं ना कहीं, वो भी प्रश्न पूछा हुआ है। और रबर का सबसे ज़्यादा उत्पादन कौन करता है? केरल। रबर का सबसे अधिक सर्वाधिक उत्पादन कौन करता है? केरल। नेक्स्ट, कौन सी एजेंसी भारत से कृषि सामानों के निर्यात में सम्मिलित नहीं है? जो कृषि सामानों का निर्यात नहीं करती है तो नाफेड करती है, ठीक, स्टेट ट्रेडिंग कॉरपोरेशन करती है, एमएमटीसी भी करती है, इफ्को नहीं करती है। इफ्को क्या है? नहीं करती है, ठीक। नेक्स्ट, स्टॉक एक्सचेंज में निम्नलिखित में से कौन सट्टेबाज नहीं है? इनमें से कौन जो है वो सट्टेबाज नहीं है? तो तेजड़िया, स्टैग और मंदड़िया, ये तीनों सट्टेबाज हैं, दलाल सट्टेबाज नहीं है।
ठीक ना। दलाल क्या है? सट्टेबाज नहीं है। दलाल स्टॉक स्टॉक एक्सचेंज में क्या करता है? जो दलाल होते हैं वो मध्यस्थ की एक मीडिएटरी की भूमिका, वो मीडिएटर की भूमिका निभाता है ये, ठीक। और सट्टेबाज कौन कौन है? तेजड़िया, स्टैग और मंदड़िया। नेक्स्ट, विद्युत चुंबकीय प्रेरणा प्रेरण पर आधारित युक्ति है। विद्युत चुंबकीय मतलब कुल मिला के कहने का मतलब है कि विद्युतीय चुंबकता पे आधारित है। कौन कौन? डायनेमो और विद्युत मोटर। डायनेमो यांत्रिक यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट कन्वर्ट करता है, ठीक। और विद्युत मोटर विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, ठीक ना। ये यांत्रिक को विद्युत में और ये विद्युत को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरित करता है, ठीक। नेक्स्ट, ऋणात्मक मान नहीं होता है। इसमें से किसका मान जो है ऋणात्मक नहीं होता है? फ़ारेनहाइट का ऋणात्मक होता है, र्यूमर का होता है, सेल्सियस का होता है, केल्विन का नहीं होता है, ठीक है ना। केल्विन का नहीं होता है, है ना। नेक्स्ट, रसायन विज्ञान। कौन सा पदार्थ शाकनाशी है इसमें से? कौन सा पदार्थ शाकनाशी है? ब्यूट ब्यूटाक्लोर, ठीक है ना, इसका उत्तर है ब्यूटाक्लोर। कौन सा पदार्थ शाकनाशी है? ब्यूटाक्लोर, ठीक। क्लो क्लोपाइरीफॉस ये खरपतवारनाशी है, ठीक ना। कार्बेंडिन कार्बेंडाजिम ये कवकनाशी है, ठीक। और जो क्विनॉल फॉस है, क्विनॉल फॉस है वो क्या है? कीटनाशी रसायन होता है, ठीक। नेक्स्ट, कौन सा बहुलक जैव निम्नीकृत नहीं किया जा सकता है? कौन सा बहुलक है जो जैव निम्नीकृत नहीं किया जा सकता है? तो वो है पीवीसी। क्या इसका अर्थ है समझ लें हम लोग, ये इसका इनबॉक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। जैव निम्नीकृत पदार्थ उसे कहा जाता है जो प्राकृतिक एजेंट जैसे कवक, बैक्टीरिया, पराबैंगनी किरणों आदि को आदि की सहायता से विघटित हो जाते हैं, ठीक ना। जैव निम्नीकृत पदार्थ कौन होते हैं? जो प्राकृतिक नेचुरल एजेंट होते हैं, बैक्टीरिया, फंगस, इनसे जो क्या होते हैं डिकम्पोज हो जाते हैं, जैसे सेलुलोज, स्टार्च, प्रोटीन, ठीक है ना, ये सब चीज़ें। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग धातु और उनके अयस्क, मिनरल और उनके ओर्स, ठीक। एल्यूमिनियम का बॉक्साइट, एल्यूमिनियम का ओर क्या है? बॉक्साइट है। कॉपर का ओर क्या है? पाइराइट्स या क्यूप्राइट है। कॉपर का ओर क्या है? पाइराइट या क्यूप्राइट। पारा यानी जिसको कहते हैं हम मरकरी, उसका क्या है? सिनेबार, पारा का सिनेबार। जिंक का कैलामाइन, जिंक का क्या है? कैलामाइन। और आयरन का हेमेटाइट, आयरन का क्या है? हेमेटाइट।
नेक्स्ट, समुद्री घास निम्नलिखित तत्व का मुख्य और महत्वपूर्ण स्रोत है, ठीक ना। किस चीज़ का, इनमें से किस चीज़ का स्रोत जो है वो समुद्री घास है? किसका है? आयोडीन का, ठीक। आयोडीन किस किस चीज़ के लिए अनिवार्य होता है? हमारे मस्तिष्क के विकास के लिए, हमारे जो थायराइड ग्लैंड्स हैं हमारे गले में उनके लिए, है ना। और ये शरीर के तापमान को भी क्या करता है? कंट्रोल करता है, बॉडी के टेम्परेचर को। आयोडीन की कमी से घेंघा, जो गले में सूजन जैसा हो जाता है, फूल जाता है, वो घेंघा रोग हो जाता है। चूँकि आयोडीन शरीर में जमा नहीं हो सकता, इसलिए हमें इसे हमेशा लेने की, प्रतिदिन लेने की ज़रूरत पड़ती है, ठीक। नेक्स्ट, प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति आवश्यक नहीं है? प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के लिए किसकी उपस्थिति आवश्यक नहीं है? ऑक्सीजन तो प्लांट खुद ही छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, तो उनको ऑक्सीजन नहीं चाहिए, ठीक। नेक्स्ट, पादप और उनके प्रकार। अमरबेल तना परजीवी, एक तरह किस तरह का पौधा है ये, किस तरह का पादप है? अमर अमरबेल परजीवी है। चंदन ये भी परजीवी है। आर्किड ये एपिफाइट है, ठीक। और घटपर्णी कीटभक्षी, ये यानी कि कीटों को खा करके ये क्या करता है, अपना पोषण करता है, ठीक। नेक्स्ट, कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन है, यानी कि जो फीमेल्स में पाया जाता है, मेल्स में ये हार्मोन नहीं पाया जाता है, तो वो है एस्ट्रोजन। कौन सा है? एस्ट्रोजन। <clears throat> क्या कह रहा है? अंडाशय से उत्पन्न एस्ट्रोजन महिलाओं में प्रजनन और यौन विकास के लिए मुख्य भूमिका निभाता है। ये तीन प्रकार के होते हैं, एस्ट्रोजन, एस्ट्राडियोल और एस्ट्रियोल, ठीक। एंड्रोस्टेरोन और टेस्टोस्टेरोन ये मेल सेक्स हार्मोन्स हैं। ये क्या है? मेल सेक्स हार्मोन्स हैं। थायरॉक्सिन थायराइड ग्रंथि में रिसावित होने वाला मुख्य हार्मोन है, ये दोनों में होता है। तो ये स्त्रीलिंग हार्मोन सिर्फ कौन सा है? Oestrogen. Next, vitamin B one की कमी से, नहीं ये रोग नहीं है, सॉरी, विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक रोग हो जाता है, ठीक ना। विटामिन ए की कमी से क्या होता है? रतौंधी नामक रोग होता है, गठिया नहीं होता है, ठीक ना। विटामिन डी से सूखा रोग हो जाता है, ठीक। विटामिन सी से मसूड़ों से, अगर सी की कमी हो जाती है तो मसूड़ों से खून आने लगता है, ठीक। बी वन बेरी बेरी, ये सब सही है। विटामिन ए से गठिया नहीं होता है, ठीक है ना। विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक रोग होता है, है ना। देखते हैं इनका रासायनिक नाम नीचे दिया हुआ है। Vitamin B one thiamine, vitamin D calciferol, vitamin C ascorbic acid, ठीक।
जो तीन दिए हुए यही तीनों याद कर लें कम से कम, ऑप्शन एलिमिनेट करने के काम में आएगा। और ये क्या बता रहा है कि आप सारे विटामिन्स का आप निकाल करके याद कर जाएं कि किससे कौन सा रोग होता है, किसकी कमी से, किस विटामिन की कमी से कौन सा रोग होता है और किस विटामिन को हम लोग किस रासायनिक नाम के, किस रासायनिक नाम से जानते हैं। ठीक, औषधि है ये और ये उसका उपयोग है। जैसे क्लोम क्लोरोमाइसेटिन, क्लोरोमाइसेटिन इससे इसका उपयोग किसमें किया जाता है? टाइफाइड नाशी में। टाइफाइड नाशी में यानी टाइफाइड अगर आपको हो जाता है तो इस, इस औषधि, इस मेडिसिन का यूज़ किया जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्रिस्टल वॉयलेट, इसका कब किया जाता है? पूर्तिरोधी। ठीक ना। कुनैन, ये मलेरिया, ये बहुत बार रिपीटेड है मलेरिया। ठीक, ये रिपीटेड है और ये रिपीट, ये तीनों रिपीटेड है, ये बस नया दे दिया है इसमें। ठीक ना, और आपको बेसिकली जानना था यही। ठीक, एस्पिरिन ये क्या है? दर्द निवारक है। एस्पिरिन क्या है? ये दर्द निवारक है, पेन किलर है ये। ठीक, बेहोशी की दवा नहीं है ये। नेक्स्ट, एक सामान्य सत्तर किलोग्राम भार वाले वयस्क मनुष्य में रक्त की कुल मात्रा कितने होती है? अगर 70 केजी का कोई आदमी है तो उसमें टोटल ब्लड कितना होगा? 5000 मिलीलीटर। कितना होगा? 5000 मिलीलीटर ब्लड होगा उसमें। ठीक, नेक्स्ट, कौन सा एंजाइम प्रोटीन को एमिनो एसिड में परिवर्तित करता है, तोड़ता है या विघटित करता है, जो भी कह सकते हैं, तो उसका नाम है पेप्सिन। ऐसा एंजाइम जो प्रोटीन को एमिनो एसिड में ब्रेक करता है, तोड़ता है, उसको क्या कहते हैं हम लोग? पेप्सिन। ठीक, आगे क्या कह रहा है? लैक्टेज एंजाइम लैक्टोज को ग्लूकोज और गैलेक्टोज में विघटित करता है। ठीक है ना, लैक्टेज एंजाइम जो है वो लैक्टोज को ग्लूकोज और गैलेक्टोज में विघटित करता है। जाइमेज एंजाइम ग्लूकोज और फ्रक्टोज को अल्कोहल और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करता है। ठीक, नेक्स्ट, यूरिया एंजाइम यूरिया का जल अपघटन कार्बन डाइऑक्साइड और अमोनिया में करता है। ठीक, और नेक्स्ट सबसे लास्ट, पेप्सिन एंजाइम प्रोटीन को एमिनो एसिड में विघटित करता है। प्रोटीन को एमिनो एसिड में क्या करता है? विघटित करता है। ठीक, नेक्स्ट, जीवाणुओं के संबंध में है ये। ठीक, जीवाणुभोजी जो विषाणु होते हैं वो जीवाणुओं को संक्रमित करते हैं, सही है। जीवाणुभोजी अनुवांशिक अभियांत्रिकी में प्रयुक्त होते हैं, अनुवांशिक अभियांत्रिकी यानी इंजीनियरिंग में ये प्रयुक्त होते हैं।
तो क्या कह रहा है इसके बारे में, आइए डिटेल देखते हैं। बैक्टीरियोफेज या जीवाणुभोजी ऐसे विषाणु होते हैं जो केवल जीवाणुओं के ऊपर आश्रित रहते हैं। किसके ऊपर आश्रित रहते हैं? जीवाणुओं के ऊपर आश्रित रहते हैं और उन्हें संक्रमित करते हैं। इनमें डीएनए पाया जाता है। ये अनुवांशिक अभियांत्रिकी में प्रयुक्त होते हैं। नेक्स्ट, मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम क्या कहलाता है? मकड़ियों द्वारा उत्पादित रेशम जो है वो क्या कहलाता है? गॉसमर सिल्क, गॉसमर रेशम कहलाता है, ठीक है ना, गॉसमर इसका नाम है, ठीक। आ, अभी रिसेंट में इस, इससे रिलेटेड एक न्यूज़ है कि ये जो हम लोग आर्टिफिशियल हार्ट बना रहे हैं उनको बनाने में जिन टिश्यूज़ का इस्तेमाल होना चाहिए उनको क्रिएट करने में, उनको बनाने में ये अहम भूमिका निभा सकते हैं, ठीक। अब नेक्स्ट है फसलों की बारी आ गई। वरुणा जो है किसकी प्रजाति है? सरसों की। सपना किसकी प्रजाति है? मटर की। सूर्या पपीता की और कौशल मूंगफली की। कौशल किसकी है? मूंगफली की। सूर्या किसकी है? पपीता की। सपना मटर की और वरुणा सरसों की प्रजाति है। नेक्स्ट, गेरुई गेहूं में पाया जाने वाला रोग है, सही है। औगती झुलसा आलू में पाया जाने वाला रोग है, सही है। खैरा धान में पाया जाने वाला रोग है, सही है। लेकिन जो फॉल्स स्मट है वो जौ में नहीं पाया जाता है। किसमें पाया जाता है? धान में पाया जाता है। किसमें? धान में पाया जाता है, ना कि जौ में। नेक्स्ट, ये करंट अफेयर से रिलेटेड है। पर्यावरण और पारिस्थितिकी देखते हैं हम लोग। एनवायरनमेंट, राष्ट्रीय उद्यान और राज्य। इंतानकी कहाँ पे है? नागालैंड में। इंतानकी राष्ट्रीय उद्यान नागालैंड में। बेतला झारखंड में। सिरोही मणिपुर में। और Guindy national park, Guindy national park कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। इंतानकी कहाँ पे है? नागालैंड में। बेतला झारखंड में, सिरोही मणिपुर में और गुइंदी कहाँ पर है? तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी का सर्वाधिक वृहद पारिस्थितिक तंत्र निम्नलिखित में से कौन है? पृथ्वी का सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र, सबसे वृहद पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा है? जैव मंडल। क्योंकि जैव मंडल में सभी आ जाते हैं, स्थल मंडल, जल मंडल, वायुमंडल, जो जैव मंडल होता है उसमें सभी के सभी समाहित हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वपोषी स्तर पर उत्पादन को प्राथमिक उत्पादक कहा जाता है। स्वपोषी को प्राथमिक उत्पादक कहा जाता है, सही है। द्वितीय उत्पादकता का संदर्भ किससे है? परपोषी, किसी पे आश्रित रहने वाले जो होते हैं उनके उत्पादन से है, ये भी सही है।
नेक्स्ट, एक पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा की मात्रा एक पोषण स्तर से अन्य स्तर पर स्थानांतरण के पश्चात क्या होता है? यानी अगर किसी इकोसिस्टम में ऊर्जा जो है एक पोषण स्तर से दूसरे में अगर ट्रांसफ़र होती है तो घट जाती, कितने, लगभग दस परसेंट ऊर्जा ही पहुंचती है, ठीक है ना, दस परसेंट ऊर्जा ही संचित हो पाती है दूसरे लेवल पे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस प्रकार के वनों में अत्यधिक विविधता पाई जाती है? तो इसका एक सिंपल सा आंसर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये लगभग मान के चलिए कि हर एग्जाम में ये प्रश्न आ जाता है और अगले बार भी नाइन्टी परसेंट उम्मीद है कि ये प्रश्न जो है रहेगा ही आपके एग्जाम में। ठीक, कौन सा वनों में अधिकतम पादप विविधता पाई जाती है? उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन। नेक्स्ट है, स्टेट के क्वेश्चन हैं ये। भारत में राज्यों में उत्तर प्रदेश निम्नलिखित में से किस फसल का अग्रणी उत्पादक है? किस फसल का अग्रणी उत्पादक है? गेहूं, आलू और गन्ना। गेहूं, आलू और गन्ना, इन तीनों में, इन तीनों के उत्पादन में लगभग जो यूपी है वो प्रथम है। नेक्स्ट, दीनदयाल हस्तकला संकुल व्यापार सुविधा केंद्र कहाँ पर अवस्थित है? तो इसका उत्तर है वाराणसी। दीनदयाल हस्तकला संकुल व्यापार सुविधा केंद्र कहाँ पर है? वाराणसी में। नेक्स्ट, पंडित दीनदयाल उपाध्याय पशु चिकित्सा विश्वविद्यालय एवं गौ रक्षा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? मथुरा में। कहाँ पर है? मथुरा में। नेक्स्ट, नोएडा यूपी के किस जिले में अवस्थित है? गौतम बुद्ध नगर में। ठीक, नेक्स्ट है, ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है। भोजपुरी पूर्वी उत्तर प्रदेश की लोक भाषा है। कह रहा है भोजपुरी जो है वो पूर्वी उत्तर प्रदेश की लोक भाषा है। हाँ, बात सही है। पूर्वी उत्तर प्रदेश के लोग अन्य भाषाओं में असहज होते हैं, ऐसा नहीं है। और भी खड़ी बोली ही बोलते हैं लोग, है ना, तो ऐसा नहीं कि असहज है, इंग्लिश भी बोल लेते हैं बहुत सारे लोग। कौन सा जनपद दशहरी आम के लिए सर्वोच्च उत्पादक है, है ना, कौन से शहर जो है वो दशहरी आम के लिए, दशहरी आम का सर्वोच्च उत्पादन है, उत्पादन करता है, वो है लखनऊ। कौन सा शहर है? लखनऊ। यूपी के निम्नलिखित में से कौन सा शहर निर्यात विकास केंद्र नहीं है? इलाहाबाद। तो कौन कौन है ये याद रख लें, ठीक है ना, कौन कौन किस किस चीज़ के लिए, जैसे आगरा सिल्क कारपेट, हस्तशिल्प सामान, संगमरमर उत्पाद, बैग आदि के लिए। खुर्जा किस चीज़ के लिए है? पॉटरी, सेरेमिक टाइल्स के लिए। मेरठ टेक्सटाइल्स के लिए और खेल के सामान के लिए, स्वर्ण आभूषण के लिए। ठीक, तो यानी कि इलाहाबाद नहीं है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश के लोकायुक्त की पदधारण अवधि कितनी है? आठ साल है। कितनी है? आठ साल है।
नेक्स्ट, इत्र का शहर किसे कहते हैं? कन्नौज को। इत्र का शहर किसे कहते हैं? कन्नौज को। कन्नौज शहर के सभी निवासियों के यहाँ इत्र का उद्योग है, सभी के यहाँ कैसे हो सकता है? ठीक, ये सभी इस टाइप के अगर आते हैं तो उस पर एक बार आप जरूर विचार किया कीजिए। सभी, केवल, ठीक। कन्नौज जो है वो तंबाकू के लिए भी जाना जाता है, ये एक और इन्फॉर्मेशन है आपके लिए, इसको भी आप ध्यान रखें। कन्नौज जो है इत्र के अलावा तंबाकू के लिए भी जाना जाता है। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में सिंगल विंडो क्लियरेंस विभाग के निम्नलिखित उद्देश्यों पर विचार किए, इनके क्या क्या उद्देश्य हैं? अपशिष्ट प्रबंधन नहीं, औद्योगिक अपशिष्ट प्रबंधन नहीं है, औद्योगिक अनुमोदन है। ये यहाँ पे देखिए ज़्यादा क्लियर होगा। उत्तर प्रदेश में सिंगल विंडो क्लियरेंस विभाग के क्या क्या कार्य हैं? इस विभाग का संबंध औद्योगिक अपशिष्ट प्रबंधन से नहीं है। इसका उद्देश्य क्या है? राज्य के औद्योगिक इकाई जो है, जो राज्य के औद्योगिक इकाई हैं उनका प्रोत्साहन करना। ठीक ठीक, राज्य के प्रौद्योगिक उद्योगों का प्रोत्साहन करना। नेक्स्ट देखते हैं। ठीक, प्रसिद्ध ठुमरी गायिका गिरजा देवी का जन्म किस शहर में हुआ था? कहाँ पर हुआ था? वाराणसी में। इनका जन्म कब हुआ था? उन्नीस सौ उनतीस में। ठीक, करंट अफेयर में थी कहीं ना कहीं ये, जब इनकी मृत्यु हुई तो। उत्तर प्रदेश के सबसे पूर्वी जिले का, सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? बलिया। उत्तर प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला बलिया, सबसे उत्तरी सहारनपुर और सबसे दक्षिणी जिला सोनभद्र है। नेक्स्ट, कौन सा शहर और उसकी विशेषता क्या है? वाराणसी संस्कृति और धर्म के लिए जाना जाता है। लखनऊ प्रदेश की राजधानी है हमारे। झांसी ऐतिहासिक पर्यटन स्थल है झांसी में। मुरादाबाद पीतल उद्योग के लिए जाना जाता है। ये सब रटना ही है आपको, इसमें बहुत ज़्यादा आप कुछ कर नहीं सकते हैं। ठीक, यूपीपीसीएस और खास करके इसमें आरओ में 70% क्वेश्चन सीधे सीधे रटने वाले ही होते हैं, 70 टू 75% उसमें इवन उससे ज़्यादा होते हैं। काष्ठ नक्काशी घरेलू उद्योग के लिए उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर प्रसिद्ध है? तो सहारनपुर काष्ठ नक्काशी और घरेलू उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। ठीक, सहारनपुर के को एक अन्य नाम से जाना जाता है, इसको एक निकनेम दिया गया है, क्या? Capital of wood craft, capital of wood craft. ठीक, नेक्स्ट, अब देखिए किसका केंद्र कौन सा है। ठीक, उत्तर प्रदेश में उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र कहां पर स्थापित है? इलाहाबाद में स्थापित है। कहां पर? इलाहाबाद में। नेक्स्ट, उत्तर मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र इलाहाबाद में है। उत्तर क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र पटियाला में, उत्तर पूर्वी दीमापुर में, पूर्वी पूर्वी क्षेत्रीय सांस्कृतिक केंद्र कोलकाता में है, पश्चिमी क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र उदयपुर में, दक्षिण मध्य क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र नागपुर में, दक्षिण क्षेत्र सांस्कृतिक केंद्र तंजावुर में। ठीक, नेक्स्ट, भारत का शक्कर का कटोरा क्यों कहा जाता है उत्तर प्रदेश को? क्योंकि यहाँ पे गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन होता है। गन्ना अभियांत्रिकी शिक्षा संस्थान है यहाँ पे। उत्तर प्रदेश में चीनी मिलों की संख्या सर्वाधिक है? नहीं, महाराष्ट्र में है, ठीक है ना। कहाँ पे है? महाराष्ट्र में है। उत्तर प्रदेश में गन्ना उत्पादक की संख्या सर्वाधिक है, हाँ। नेक्स्ट, ये रीजनिंग है, समसमाई की आपको निशान सर पढ़ाएंगे, ठीक ना। UPSC हिंदी जो लोग फॉलो करते हैं। आइए हम लोग विविध वाला देख लेते हैं। सब्जी अनुसंधान संस्थान वाराणसी, केंद्रीय उपोष्ण अनुसंधान संस्थान लखनऊ, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ, भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? कानपुर में। भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? कानपुर में। कल से हम लोग देखेंगे 2017 का, ये सॉरी ये तो हिंदी का है। नेक्स्ट ईयर का हम लोग 2000, अ, क्योंकि हम लोग पीछे की तरफ चल रहे हैं तो 16 का स्पेशल वाला हम लोग देख चुके हैं। जो 16 का जो जनरल एग्जाम हुआ था, जो रेगुलर होता है, उसका पेपर हम लोग कल से देखेंगे। आज के लिए इतना ही। Thank you and have a nice day.